पिछले दो दिनों से तेज गर्मी का सामना कर रहे लोगों के लिए मौसम विभाग ने बड़ा अपडेट जारी किया है। अगर आप कहीं बाहर घूमने जाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो पहले इन अपडेट को जरूर जान लें। दिल्ली-एनसीआर में दो दिनों की गर्मी के बाद आज मौसम बदल सकता है। भारतीय मौसम विभाग यानी IMD के मुताबिक आज से दिल्ली-एनसीआर में बादल छा सकते हैं और लोग गरज के साथ हल्की बारिश का आनंद ले सकते हैं। इस बदलाव के बाद लोगों को आज से तेज गर्मी और लू से राहत मिल जाएगी। माना जा रहा है कि अगले 4 दिनों तक अधिकतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 25 डिग्री से नीचे रह सकता है। वहीं IMD के मुताबिक उत्तर भारत में फिलहाल लगातार लू चलने की स्थिति नहीं बन रही है। वर्ष 2024 के बाद ऐसी स्थिति पहली बार बनी है, जब अप्रैल मई के बाद अब जून भी बिना लू के गुजर रहा है। हालांकि पिछले साल की बात करें तो 9 अप्रैल से लेकर 4 मई तक 13 दिनों तक लू चली थी। वहीं वर्ष 2021 में इसी अवधि में एक दिन, 2020 में 4 दिन और वर्ष 2019 में एक दिन लू चली थी। वैसे इस साल अभी तक बने हुए सुहाने मौसम की वजह एक के बाद एक लगातार पश्चिमी विक्षोभ आना है। ये पश्चिम विक्षोभ भूमध्य सागरीय इलाके में उत्पन्न होते हैं और फिर पानी से भरे बादल लेकर ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान होते हुए भारत पहुंचते हैं। इसके प्रभाव से अक्टूबर से मई तक के बीच-बीच में बारिश होती है। उत्तर पश्चिम भारत में इस तरह की बारिश को बेमौसम बरसात कहा जाता है। वहीं क्या है आपके शहर का हाल, आइए जान लेते हैं। आज दक्षिण महाराष्ट्र, तेलंगाना और यहाँ तक कि आंध्र प्रदेश, आसाम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तरी पंजाब और सिक्किम में हल्की बारिश हो सकती है। तमिलनाडु, रायलसीमा, कर्नाटक और पश्चिम हिमाचल में भी हल्की से मध्यम स्तर की बारिश की संभावना है, जबकि राजस्थान में धूल भरी आंधी के साथ हल्की बारिश आ सकती है। तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें IndiaNews। धन्यवाद।